नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ साइमा। Congress पार्टी के लिए कोई भी दिन ऐसा नहीं गुजर रहा है जब उनको जोरदार झटके ना लग रहे हो। लगातार नेता पार्टी से अलविदा कह रहे हैं, लेकिन जो नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं या फिर चले गए हैं वो अब भी Congress की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं और एक के बाद एक झटका देते ही जा रहे हैं, जिससे Congress आला कमान की रातों की नींद उड़ी हुई है। अब एक बार फिर से कभी Congress के करीबी रहे नेता ने Congress को गहरा घाव दे दिया है और Congress के लिए लोकसभा चुनाव की राहें और ज्यादा मुश्किल कर दी है, क्योंकि जिसकी उम्मीद Congress ने कभी नहीं की होगी वो अब उस नेता ने कर दिया है जो पार्टी को अभी हाल ही में अलविदा कह चुके हैं। तो चलिए आपको भी बताते हैं कि आखिर कैसे Congress बुरी तरीके से फंसती जा रही है और नेता पार्टी छोड़ते जा रहे हैं। Congress को लगा 440 वोल्ट का झटका, राहुल गांधी के लिए बड़ी मुसीबत, Maharashtra में फिर से हो गया खेला, अशोक चौहान ने Congress का काटा पत्ता। Congress जो सोच भी नहीं रही होगी उसको अशोक चौहान ने करके दिखा दिया है, क्योंकि Congress शायद ये सोच रही होगी कि अशोक चौहान पार्टी तो छोड़ चुके हैं तो अब वो कुछ भी नहीं करेंगे, वो शांति से बैठ जाएंगे। लेकिन अशोक चौहान ने ऐसा वार किया है जिसकी वजह से Congress के बड़े-बड़े नेता पूरी तरह से पस्त पड़ गए हैं और Congress आला कमान की हालत तक खराब हो गई। राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर निकले हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ नेता भी पार्टी से बाहर निकल रहे हैं। Congress को एक और जोरदार झटका देते हुए 24 फरवरी को Nanded वाघाला शहर में नगर निगम के 55 पूर्व पार्षद, दो बार के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक एस चौहान की मौजूदगी में भारतीय जनता पार्टी में 55 पूर्व पार्षद शामिल हो गए। Nanded के कांग्रेसी कद्दावर नेता चौहान 10 दिन पहले ही BJP में शामिल हुए थे और अब उन्होंने अपने खेला शुरू कर दिया है। उन्हें Rajya Sabha का टिकट मिला और उन्हें निर्विरोध निर्वाचित भी घोषित कर दिया गया। अशोक चौहान के नेतृत्व में हुए 2017 के एनडब्ल्यूसीएमसी चुनाव में Congress ने इस महत्वपूर्ण नागरिक निकाय को नियंत्रित करने के लिए 81 में से 73 सीटें जीतकर क्लीन स्वीप कर दिया था। लेकिन अब अशोक चौहान ने बुरी तरीके से Congress को झटका दिया है, जिसकी वजह से Congress अब बौखलाई हुई नजर आ रही है। अशोक चौहान ने 55 पूर्व नगर निगम पार्षदों को अपने संक्षिप्त संशोधन में कहा कि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व और विकास के दृष्टिकोण में विश्वास की वजह से BJP को चुना है। चौहान ने आगे कहा कि वो भी राजनीतिक मुख्यधारा का हिस्सा बनना चाहते हैं और प्रगति में योगदान देना चाहते हैं। इतना ही नहीं, पार्टी के नेताओं ने यह भी साफ तौर पर संकेत दे दिया है कि Congress छोड़ने वाले 55 नेताओं के अलावा आने वाले वक्त में जिले के कई और महत्वपूर्ण और अहम पद पर रहे नेता भी BJP में शामिल हो सकते हैं। पिछले कुछ महीने में Congress को राज्य में तीन बड़े झटके मिले हैं। मिलिंद एस देवड़ा सत्तारूढ़ शिवसेना में शामिल हो गए। मुंबई के पूर्व विधायक बाबा जट सिद्दीकी सत्तारूढ़ सहयोगी राष्ट्रवादी Congress पार्टी में शामिल हो गए और ताजा घटनाक्रम में चौहान BJP में शामिल हो गए। एक तरफ कुछ दिनों में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा ग्वालियर चंबल अंचल तक पहुंच गई, तो दूसरी तरफ Congress में ही हाहाकार मचा हुआ है। 25 फरवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी अब हुंकार भरने जा रहे हैं, लेकिन Congress को लग रहे झटके कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। ऐसे में सियासी पारा भी काफी ज्यादा बढ़ा हुआ है। इस बीच में Congress समर्थित कई सरपंच भी पार्टी छोड़कर BJP में शामिल हो गए हैं। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश में पूर्व मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इन सभी नेताओं को भाजपा में शामिल करवाया है और इससे पहले भी Congress के कई नेता BJP में शामिल हो चुके हैं। दरअसल ग्वालियर के डबरा में पहुंचे पूर्व मंत्री और BJP की न्यू ज्वाइनिंग टोली के अध्यक्ष नरोत्तम मिश्रा ने Congress के कई कार्यकर्ताओं को BJP की सदस्यता दिलाई। बताया यह भी जा रहा है कि BJP में शामिल होने वाले नेताओं में Congress समर्थित चार सरपंच और मंडल अध्यक्ष भी पार्टी छोड़कर BJP में शामिल हो गए। सभी नेताओं को नरोत्तम मिश्रा ने BJP की सदस्यता दिला दी है। नरोत्तम मिश्रा ने यह भी कहा है कि सभी कार्यकर्ता पीएम मोदी के साहसिक दूरदर्शी फैसलों से प्रभावित होकर BJP में आए हैं, इसलिए आप सभी का भाजपा परिवार में स्वागत है। पूर्व मंत्री नरोत्तम मिश्रा को BJP ने न्यू ज्वाइनिंग टोली का अध्यक्ष बनाया हुआ है, जिसके बाद से अब तक नेता Congress छोड़कर BJP में शामिल हो चुके हैं। पार्टी ने Congress छोड़कर BJP में आने वाले नेताओं की जिम्मेदारी नरोत्तम मिश्रा को सौंपी है और ऐसे में नरोत्तम मिश्रा का ग्वालियर चंबल अंचल पर भी पूरा फोकस बना हुआ है। राजनीतिक गलियारों में यह भी चर्चाएं तेज हैं कि BJP इस बार उन्हें ग्वालियर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा सकती है। हालांकि अब तक इसको लेकर कोई स्पष्ट जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर यह जानना जरूरी है कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 25 फरवरी को मध्य प्रदेश के ग्वालियर पहुंच रहे हैं। ऐसे में नरोत्तम मिश्रा भी शाह के दौरे की तैयारियों में है। विधानसभा चुनाव में भी शाह ने इस जोन में पूरा दम लगाया था, लेकिन BJP को उम्मीद के हिसाब से परिणाम नहीं मिला।
ऐसे में वो लोकसभा चुनाव से पहले एक बार फिर से एक्टिव नजर आ रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि ग्वालियर चंबल संभाग में चार लोकसभा सीटें आती हैं। ऐसे में BJP नेताओं के साथ आगामी चुनाव को लेकर रणनीति बनाने में जुटे हुए हैं और इस बीच में Congress नेताओं को BJP में शामिल कराकर BJP ने Congress पर मनोवैज्ञानिक दबाव जरूर बनाने की कोशिश की है। Congress पर अगले पंद्रह दिन और भी ज्यादा भारी पड़ सकते हैं। उसके प्रमुख नेता भाजपा की रडार पर हैं। भाजपा की नजर विधायक, पूर्व विधायक और प्रभावशाली नेताओं पर भी है। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से पहले इन नेताओं को कभी भी पार्टी में शामिल किया जा सकता है, जिसकी वजह से Congress में डर का माहौल है। चुनाव में वोट प्रतिशत बढ़ाने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाएगा। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता मार्च के दूसरे सप्ताह में लगने की संभावना है और उससे पहले ही प्रभावी नेताओं को पार्टी में शामिल करने की योजना है और इन नेताओं को जोड़कर बड़े अंतर से जीत भी सुनिश्चित करने का लक्ष्य बनाया गया है। इसके चलते भाजपा ने दूसरे दलों के नेताओं को पार्टी में शामिल करने का अभियान भी शुरू किया है और इस अभियान के तहत अभी तक Congress और बाकी दलों के कुछ नेता शामिल भी हो चुके हैं, जबकि कई बड़े नेताओं से अभी अंदरूनी तौर पर बातचीत भी चल रही है। भाजपा की योजना जमीन पर उतर सकी तो इस बार Congress को बड़ा झटका भी लग सकता है। सूत्रों के मुताबिक कुछ विधायक, पूर्व विधायक और अलग-अलग क्षेत्रों के प्रभावशाली नेताओं की प्रदेश नेतृत्व से बातचीत भी चल रही है और जल्द ही इन्हें शामिल करने के लिए एक बड़ा आयोजन भी हो सकता है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने कहा है कि Congress और बाकी दलों के साफ छवि के नेताओं से बात हो रही है। भाजपा सूत्रों के मुताबिक ये भी पता चला है कि पार्टी Congress के ऐसे नेताओं पर फोकस कर रही है जो अपने अपने क्षेत्र में मजबूत हैं और भाजपा के पास उनका फिलहाल कोई भी विकल्प नहीं है। इसके साथ ही Congress और बाकी दलों के साफ छवि के चेहरों पर भी पार्टी की नजर है। दरअसल इस ज्वाइनिंग अभियान के तहत भाजपा लोकसभा चुनाव से पहले ही Congress और विपक्षी दलों पर मनोवैज्ञानिक बढ़त बनाना चाहती है ताकि कांग्रेसी कार्यकर्ताओं का मनोबल कमजोर हो जाए। दक्षिण तमिलनाडु में Congress को बड़ा झटका लगा है। Vilavancode निर्वाचन क्षेत्र से तीन बार की Congress विधायक Vijayadharani ने पार्टी को अलविदा कहते हुए BJP का दामन थाम लिया और उन्हें लेकर पिछले कुछ दिनों से कयास भी लगाए जा रहे थे और राज्य सरकार के चालू बजट सत्र के दौरान भी विधानसभा में वो नहीं आई थी और पार्टी नेताओं का उनसे संपर्क भी नहीं हो पाया था। उनके Congress छोड़ने का एक मुख्य वजह पार्टी के आंतरिक मतभेद भी बताए जा रहे हैं और वो कथित तौर पर वरिष्ठ नेता Selvaperunthagai से नाराज भी थी, जो कुछ पहले तक सीएलपी नेता थे और कुछ वक्त पहले ही उन्हें तमिलनाडु Congress अध्यक्ष के रूप में पदोन्नत भी किया गया था। BJP मुख्यालय में आयोजित एक समारोह के दौरान वो पार्टी में शामिल हुई और BJP में शामिल होने के बाद एस Vijayadharani ने कहा कि मैंने अपने करियर की शुरुआत ही Congress से की थी, मैंने पहली बार पार्टी बदली है।
पीएम मोदी के नेतृत्व में भारत की छवि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काफी बेहतर हुई है। तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में भारत सरकार की अच्छी योजनाओं को बढ़ावा नहीं किया जा रहा है। BJP को और मजबूत करना है। भाजपा को तमिलनाडु में वास्तविक बदलाव देखने को मिलेगा। भाजपा में महिलाओं पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। मोदी जी का नेतृत्व इस देश के लिए महत्वपूर्ण है। इतना ही नहीं, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश Congress में भी बड़ी बगावत देखने को मिली थी, जहां पर एक बार 1500 और दूसरी बार 500 नेताओं ने पार्टी को अलविदा कहकर पार्टी की मुश्किलें बढ़ा दी और BJP ज्वाइन कर ली। यानी कुल मिलाकर पार्टी पूरी तरह से अंदर से खोखली होती जा रही है। लेकिन अब देखना यह होगा कि क्या ये सिलसिला रुकेगा या फिर नहीं रुकेगा। आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।